Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम जो प्रश्न रीजनिंग का सबसे इंपॉर्टेंट है वो, यानी कि रक्त संबंधी Blood Relation वाला। तो पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। सी माता है ए और बी की। जो सी है, ये जो सी है ये माता है ए और बी की माता है। तो ये दोनों का आपस में भाई बहन का रिश्ता होगा, या दोनों बहनें होंगी ये, या दोनों भाई होंगे। लेकिन इन दोनों की ये मां है, इसकी भी मां है और इसकी भी मां है, ठीक है। यदि डी पति है बी का, यानी कि बी का पति है डी, ठीक है, कौन है इसका पति। तो एक चीज तो क्लियर हो गई कि ये जो है ये फीमेल है, यानी कि सी की ये बेटी है और बेटी का कौन है ये पति, ठीक है। डी पति है बी का, तो सी कौन है डी की, सी कौन है डी की? भैया देखो बेटी का पति ये है, और पत्नी की मां कौन लगेगी, सास लगेगी कि नहीं लगेगी, कौन लगेगी भैया, सास। तो इसमें तो कुछ था ही नहीं, ये तो आसानी से हो गया, यानी कि सी ऑप्शन सही जवाब है सास। भैया सी कौन है डी की, सी कौन है डी की, डी की सास है सी। तो ये प्रश्न आसानी से क्लियर हो गया, किसी को कोई दिक्कत नहीं। बिल्कुल इसी तरीके से क्वेश्चन को समझा करें। Blood Relation को बहुत बच्चे कठिन समझते हैं, जबकि ये बहुत आसान चैप्टर है, बस करने का तरीका आपको सीखना है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, ए की मां बी की बहन और सी की बेटी है। देखिए ए की मां, ए की जो मां है, ए की जो मां है वो बी की बहन, बी की बहन और सी की बेटी है, सी की बेटी है, यानी कि जो ए की मां है वो बी की बहन है और सी की बेटी है, ठीक है। ये है डी बेटी है बी की, डी बेटी है बी की, डी जो है बेटी है बी की, डी बेटी है बी की और बहन है ई की, यानी कि जो डी है ना ये ई की बहन है, ठीक है, ई की बहन है, ई की। तो सी का ई से क्या संबंध है, इस सी का इस ई से क्या संबंध है, इस ई का इस सी का इस ई से, सी का संबंध क्या है भाई, ई से। सी कौन लगता है, ई का। देखिए ये इसकी बहन है और ये इसकी मां है, जब इसकी मां है तो इसकी भी मां होगी, ठीक है, जब इसकी मां है तो इसकी भी मां होगी। अब देखिए इसकी ये मां है और ये दोनों बहन है, जब इसकी मां है ये तो इसकी भी मां होगी भाई, इसकी ये बेटी है और बेटी का ये कौन है, ये बहन भाई आपस में।
अब आपस में आप ये समझ सकते हो कि जब इसकी माँ ये है, ये आपस में भाई बहन है, जब इसकी बेटी ये है तो इसकी बेटी भी तो ये होगी, होगी कि नहीं होगी भाई? इसकी बेटी ये भी होगी। अब ये दोनों भाई बहन है, जब इसकी माँ ये है तो इसकी भी तो माँ होगी ये, और माँ की माँ कौन लगेगी? नानी या नाना। अब इसका सी के बारे में क्लियर नहीं है ये मेल है या फीमेल, तो नानी लगेगी या नाना। डी ऑप्शन हो जाएगा भाई सही जवाब। आसानी से हो गया समझ में। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल, ए बी का भाई है और सी ए का पिता है। अच्छा सवाल है, ए बी का भाई है, बी का भाई, ए बी का भाई है, सी ए का पिता है, जो सी है वो इस ए का पिता है, ए का पिता है सी, ठीक है। अब देखिए ए का पिता है तो इसका भी तो पिता होगा, ये बात आपके दिमाग में तुरंत क्लिक हो जानी चाहिए, क्योंकि आपस में ये भाई देख कहा गया है, जब इसका पिता है तो इसका भी होगा, ठीक है। डी ई का भाई है, चलिए डी ई का भाई है, ई बी की पुत्री है, बी जो है, ये जो बी है ना, ये ई की पुत्री है। अब समझ में आ गया सवाल। अब प्रश्न में देखिए, ई बी की पुत्री है, बी की पुत्री कौन है? ई, ये कहा गया। जो ई है वो बी की पुत्री है, बी की पुत्री है यानी कि बेटी है, ई बी की पुत्री है। डी का चाचा कौन है? जबकि हमसे यहां पर क्या कहा था, डी ई का भाई है, जो डी है वो ई का भाई है, ई का भाई है, ई का भाई है डी, ठीक है। तो डी का चाचा मामा कौन है? डी का चाचा या मामा कौन है? देखिए इसका ये कौन है? बेटी, बेटी का ये कौन है? भाई, इसकी ये बहन है, बहन की मां और इसकी मां एक हो जाएगी, ठीक है। अब इसका ये भाई है ए, बी का भाई है ए, तो मां का भाई कौन लगेगा? मामा लगेगा। हमसे ये तो पूछा है चाचा या मामा कौन है, चाचा या मामा कौन है? ए ही तो है मामा, तो पहला ऑप्शन सही हो गया भाई। देखिए इसकी ये पुत्री है, इसका ये भाई है, तो इसका बेटा ये हो गया कि नहीं? जब इसका बेटा ये हो गया तो इसकी मां ये हो गई, और मां का भाई कौन लगेगा? मामा लगेगा। सवाल खत्म। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, पी क्यू और आर का भाई है, पी जो है वो क्यू और आर का भाई है। देखिए पी जो है वो क्यू, क्यू और आर का भाई है, पी जो है वो क्यू और आर दोनों का भाई है, दोनों का भाई है इसका, ठीक है, ये दोनों का भाई है इनका, पी जो है क्यू और आर दोनों का भाई है, ठीक है। एस आर की मां है, एस जो है ये आर की मां है, आर की मां। अब देखना ये पी क्यू और आर का भाई है कि तीनों आपस में भाई भाई होंगे या भाई बहन होंगे, ठीक है। जब आर की मां है ये तो क्यू की मां भी होगी और पी की मां भी हो जाएगी। जब तीनों आपस में भाई हैं तो भाई आर की जो मां है वो क्यू की भी होगी और पी की भी होगी। इतना दिमाग में तुरंत क्लिक होना चाहिए। टी पी का पिता है, जो टी है वो पी का पिता है, पी का पिता है टी, ठीक है, कौन है भाई पिता। अब एक चीज तो क्लियर हो गई थी पहले, जब आर की मां है ये तो क्यू की मां होगी और पी की भी मां होगी, ठीक है, क्लियर है। अब पी का पिता है टी तो क्यू का पिता भी होगा और आर का पिता भी होगा, ठीक है। तो एस टी का क्या संबंध होगा, टी की एस कौन लगेगी, पत्नी लगेगी कि नहीं लगेगी, पत्नी होगी भाई, इतना क्लियर। फिर पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन निम्नलिखित निश्चित रूप से सत्य नहीं हो सकता है। चलिए, टी क्यू का पिता है, जो टी है वो क्यू का पता है, बिल्कुल सही भाई, ये तो सत्य है, सत्य नहीं हो सकता उसके बारे में पूछा है। क्यू टी का पति है, जो क्यू है वो टी का पति है, भाई बिल्कुल भी नहीं है, ये तो क्यू का पति है ही नहीं। चलिए, एस पी की मां है, एस जो है पी की मां है, बिल्कुल सही। टी एस का पति है, टी जो है एस का पति है, बिल्कुल ठीक है भाई, टी की पत्नी एस है तो एस का पति टी हो गया, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो कौन सा सत्य नहीं हो सकता, ये जो बी ऑप्शन है ये सत्य नहीं हो सकता, इसका मतलब यही हमारा सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताया करें। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला सवाल है P Q R S T तथा यू छह बच्चे, ठीक है, छह बच्चे खेल रहे हैं, इनमें पी तथा टी बहनें हैं, पी और टी बहनें हैं, ये कहा गया है कि जो पी और टी है ये दोनों बहनें हैं, बहनें हैं दोनों आपस में। बहनें का मतलब ये भी फीमेल है और ये भी फीमेल है, ठीक है, ये हो गया। फिर कहा गया यू टी का भाई है, यू टी का कौन है भाई, भाई का मतलब क्या हो जाएगा पुरुष, यानी कि प्लस का साइन ले लेंगे, माइनस से फीमेल प्लस से पुरुष को दर्शाते हैं, ठीक है। चलिए, आर पी की चाची है, जो आर है वो पी की चाची है, पी की चाची है आर, पी की चाची आर, ठीक है, पी की चाची। जब पी की चाची है आर तो टी की चाची भी हो जाएगी और यू की भी चाची हो जाएगी, क्योंकि ये तीनों आपस में भाई बहन है, ठीक है। आर पी की चाची है, नहीं नहीं, आर पी की चाची की इकलौती बेटी है। आहा, समझिएगा यहां पे आर नहीं आएगा, पूरा प्रश्न नहीं पढ़ा था हमने, हमने पढ़ा था जो आर है वो पी की चाची की इकलौती बेटी है, यानी कि पी की चाची, पी की चाची की इकलौती बेटी है। चाची की कौन है? बेटी। कौन? आर. पी की चाची की इकलौती बेटी है आर, बेटी है ना, फीमेल है तो माइनस ले लिया इस तरीके से। अब पी की चाची है, टी की भी चाची हो जाएगी, यू की भी चाची, और चाची की बेटी कौन है? आर. ये कहा गया इकलौती बेटी है। क्यू तथा आर की मां की बहन के बेटे हैं। समझना प्रश्न को, क्यू तथा आर, क्यू तथा आर की मां की बहन के बेटे हैं। कौन? क्यू जो है, जो क्यू आर की मां के बहन के बेटे हैं। यू का आर से क्या संबंध है? यू का आर से संबंध पूछा है, इस यू का संबंध पूछा है इस आर से। आगे का जो क्वेश्चन है उसे हटा दीजिए, ठीक है, आगे का जो क्वेश्चन है उसको हटा दीजिए, ठीक है। आगे का क्वेश्चन हमने हटा दिया, क्यों हटा दिया? क्यों हमसे कहा था कि क्यू आर की मां की बहन के बेटे हैं, आर की ये मां है भाई, इसकी बेटी ये है तो इसकी मां हो जाएगी, इसकी ये बेटी इसकी मां हो जाएगी। मां की बहन के बेटे हैं, मां की बहन यानी कि सिस्टर, इनके सिस्टर के बेटे हैं कौन? क्यू। तो इससे मतलब नहीं दिया गया है, पूछा गया है कि यू का आर से क्या संबंध है, इस यू का इस आर से क्या संबंध है। अब चाची की बेटी कौन लगेगी भाई? चचेरी बहन लगेगी, और इसकी मां का ये कौन है? भतीजा, तो चचेरा भाई लगेगा। तो प्रश्न में इस तरीके का संबंध है या नहीं, ये देखिए, चचेरा भाई दे तो रखा है, यू का आर से संबंध, यू कौन लगता है आर का? चचेरा भाई लगता है भाई। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, फातिमा ने अपने पति से मुस्तफा का परिचय कराते हुए कहा कि इसके भाई के पिता मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र हैं। फातिमा का मुस्तफा से क्या संबंध है? बहुत ही अच्छे संबंध, बहुत ही अच्छा सवाल। ये फातिमा है, ठीक है, ये जो फातिमा है समझ लेना, ये फातिमा अपने पति से मुस्तफा का परिचय करा रही है। फातिमा मुस्तफा का परिचय करा रही है, तो जो परिचय करा रही है ना पहले उसी को लेते हैं। जैसे फातिमा परिचय कराई तो मैंने फातिमा को ले लिया। फातिमा क्या कह रही है सुनिएगा। फातिमा अपने पति से मुस्तफा का परिचय करा रही है, अपने हस्बैंड से। फातिमा अपने हस्बैंड से परिचय करा रही है। क्या कहती है अपने हस्बैंड से?
परिचय कराते हुए क्या कहती है कि इसके भाई, यानी कि इसके भाई, किसके भाई? मुस्तफ़ा के भाई, मुस्तफ़ा के भाई। भाई अपने पति से कह रही है, मुस्तफ़ा का परिचय तो करा रही है कि मुस्तफ़ा के भाई के पिता, भाई के कौन? पिता, भाई के पिता मेरे दादाजी के, यानी कि किसके दादाजी के? फातिमा के दादाजी, फातिमा के दादाजी के, फातिमा के दादाजी के इकलौते पुत्र हैं। यानी कि मुस्तफ़ा के भाई के जो पिता हैं वो फातिमा के दादाजी के पुत्र हैं। ठीक है, तो फातिमा का मुस्तफ़ा से क्या संबंध है? अब देखना, फातिमा के दादाजी के पुत्र कौन हो जाएंगे? फातिमा के पिता होंगे, पिता के पिता ही तो दादाजी लगेंगे। तो फातिमा के पिता होंगे, पिता के पिता ही तो दादाजी लगेंगे, और दादाजी के जो पुत्र होंगे वही तो फातिमा के पिता होंगे। तो दादाजी के ये पुत्र हैं ये, तो इसका मतलब ये कौन है? इसके पिता। और पिता का ये कौन है भाई? भाई पिता का ये कौन है? बेटा। भाई इसके ये पिता है तो इसका ये कौन है? बेटा। तो इसका भाई लगेगा। इसका भाई ये है तो फातिमा का भी ये कौन लगेगा? भाई लगेगा। वो समझ में आया? समझ में आया कुछ? फातिमा के दादाजी का बेटा कौन लगेगा? फातिमा का पिता। और पिता का ये कौन है? बेटा। तो पिता का बेटा भाई हो जाएगा, और भाई की ये कौन है? बहन। तो ये बहन और ये बहन हो जाएगी इसकी। तो आपसे पूछा क्या था कि फातिमा का मुस्तफ़ा से क्या संबंध है? ये फातिमा जो है ये उस मुस्तफ़ा की कौन लगेगी? बहन लगेगी कि नहीं लगेगी? ये इसका पिता है, पिता का ये बेटा है, जब ये बेटा है तो ये भी बेटा होगा, बेटा और ये भी बहन होगी इसकी, तो मुस्तफ़ा की ये कौन लगेगी? बहन लगेगी। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। तो अच्छे से क्वेश्चन सभी को समझ में आ गए होंगे, डरने की कोई जरूरत नहीं है। रक्त संबंध कोई ज्यादा कठिन चैप्टर नहीं है जिससे आपको डरने की जरूरत हो। ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।